सभी को नमस्कार। K C Samota यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के व्याख्यान में हम जानेंगे लोक प्रशासन यानी कि Public Administration का जो विकास है वह किन स्वरूपों में हुआ है और लोक प्रशासन क्या केवल विषय के रूप में है अथवा लोक प्रशासन क्या केवल एक मानवीय क्रिया के रूप में है। तो आइए इस पर हम परिचर्चा करते हैं। सबसे पहले हमें जानना होगा कि लोक प्रशासन, public administration, what is public administration. इससे पहले इस सवाल का जवाब खोजने के लिए हमें दो बातों पर विचार करना होगा। Public administration as a form of action, लोक प्रशासन एक मानवीय क्रिया के रूप में, and second is public administration as a form of discipline और इंटेलेक्चुअल Discipline, लोक प्रशासन एक बौद्धिक अनुशासन के रूप में। अर्थात लोक प्रशासन मानव की एक कोऑपरेटिव ह्यूमन Action है और लोक प्रशासन एक अध्ययन और अध्यापन से जुड़ा हुआ विषय है। तो दो आधारों पर हमें Public Administration को ट्रेस आउट करना होगा, रेखांकित करना होगा। तो आइए इन दो आधारों पर हम इसको रेखांकित करते हैं। तो किस तरह से हम लोक प्रशासन की इस विषय वस्तु को, इस अनुशासन को, इस क्रिया को हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं, लोक प्रशासन एक क्रिया के रूप में अगर ऐसा कहा जाए तो क्रिया के रूप में लोक प्रशासन यानी कि लोक को अगर छोड़ दिया जाए, जो कि लोक और निजी है, इस भेद को हम छोड़कर पहले प्रशासन के बारे में बात करें तो प्रशासन कार्य करने का एक कौशल है, एक दक्षता है, यानी कि how to work, इस क्वेश्चन का आंसर देने वाला जो मुख्य आधार है वह Administration है, जो हिंदी में प्र प्लस शासन यानी कि कार्य करने की श्रेष्ठ रीति अथवा एड प्लस मिनिस्ट्रियर, किसी कार्य को श्रेष्ठ ढंग से कैसे किया जा सकता है उसे ही प्रशासन कहा जाता है। एक क्रिया के रूप में हम इसको अगर ब्रीफ में डिफाइन करें तो प्रशासन मीन्स एक कोऑपरेटिव ह्यूमन Action, एक सहकारी मानवीय क्रिया है जो लोग संयुक्त रूप से संपादित करते हैं या निष्पादित करते हैं।
अगर इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो Public Administration और administration is old as well as human civilization. एक क्रिया के रूप में लोक प्रशासन उतना ही पुराना है जितनी पुरानी मानवीय सभ्यता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि होमोसेपियंस की हम बात करें, जो कि हमें अब तक के ज्ञात ऐतिहासिक स्रोतों से और वैज्ञानिक प्रामाणिक स्रोतों से ये मालूम हुआ है कि लगभग दो लाख वर्ष पूर्व जो मानव है वह उस पेंजिया और पैंथालासा के निर्माण प्रक्रिया से, एक कोशिकीय जीव की प्रक्रिया से वह उत्तरी पूर्वी अफ्रीका से भारत की ओर माइग्रेट होकर आया है। इसका मतलब हमें अफ्रीकन कॉन्टिनेंटल के उस सिविलाइजेशन के बारे में और India की उस सिविलाइजेशन सिविलाइजेशन के बारे में हमें ट्रेस आउट करना होगा कि what happen in history. अगर इसकी हम बात करें तो as a form of action की आदि मानव, जिसका मुख्य कार्य जो पाषाण काल और पूरा पाषाण काल में आखेट के माध्यम से जीवन यापन करता था, तो how to hunting यानी कि जो शिकार है, आखेट है, वो कैसे किया जाए, आखेट करने का भी एक तरीका है। उस समय पत्थर और लकड़ी के औजारों का उपयोग वो करता था, जो हमें पुरातात्विक स्रोतों से ज्ञात हुआ है। वह अपना पेट भरने के लिए विशिष्ट प्रकार का तरीका अपनाता था, रीति अपनाता था कि किस तरह से वो गड्ढा खोदेगा, उसको घास से बुनेगा, ढकेगा और शिकार उसमें आएगा, गड्ढे में गिरेगा, उसको मारेगा और कच्चा ही उसको खा जाएगा। यानी कि एंशिएंट सिविलाइजेशन में ये सभी मानवीय सभ्यता के लोग निस्संदेह मांसाहारी जीव के रूप में अपना जीवन यापन करते थे। अगर आज से 5000 साल पहले, 4000 साल के पहले की इस हिस्ट्री को ट्रेस आउट करें आर्कियोलॉजिकल सर्वे के माध्यम से, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के माध्यम से, हिस्टोरिकल एविडेंस के माध्यम से और इसी के साथ साथ जो कल्चरल एविडेंस हैं उनके माध्यम से, साइंटिफिक मेथड जो डीएनए पद्धति है उसके माध्यम से, तो हमें मालूम होता है कि उस मांसाहारी मानव होमोसेपियंस के द्वारा बहुत से ऐसे कार्य किए गए जिनको हम प्रशासनिक कार्य कह सकते हैं। यानी कि जब से मानव इस ग्रह पर आया है तभी से प्रशासन एक क्रिया के रूप में विद्यमान रहा है। ये जो पुस्तक है वह वीजी चाइल्ड्स के द्वारा लिखी गई, जिसका टाइटल है what happen in history, इतिहास में क्या घटित हुआ है, 1946। और इसी में एक चैप्टर का टाइटल है the urban revolution in Mesopotamia, Mesopotamia में शहरी क्रांति।
वहाँ पर जो सुमेरी लोग थे, Sumerian कल्चर और सिविलाइजेशन के जो एविडेंस वीजी चाइल्ड्स के द्वारा खोजे गए हैं, वो ये बताते हैं कि किस तरह से वहाँ पर खेती से संबंधित, एग्रीकल्चर से संबंधित, इरिगेशन सिंचाई से संबंधित, फूड गैदरिंग खाद्यान्न संग्रहण से संबंधित, अलॉटमेंट ऑफ लैंड से संबंधित और तमाम तरह की सीडिंग, ब्रीडिंग, बीजारोपण, पौधारोपण और उनकी देखभाल करने का तौर तरीका एक विशिष्ट प्रकार का कौशल था। और यही हम जानते हैं कि किसी भी कार्य को निष्पादित या परफॉर्म करने का स्पेशलाइज्ड और स्पेसिफिक स्किल जो है वही क्या है, प्रशासन है। तो इस तरह एक क्रिया के रूप में व्यक्ति जो कार्य करता है वह एक प्रशासनिक कार्य है। अगर इस बात पर हम ध्यान दें तो Sumerian सभ्यता में ऐसा ही हमें कौशल और दक्षता मिलती है। ये आप देख सकते हैं स्लाइड में एंशिएंट मेसोपोटामिया, जो यहाँ पर बेबीलोनियन सभ्यता है, यहाँ Sumerian लोग हैं, ये है सुमेर सभ्यता, जो Sumerian सिविलाइजेशन और कल्चर की बात कही गई है। तो ये वही नदियाँ और वो क्षेत्र दजला फरात का, मेसोपोटामिया का, जहाँ पर एक प्राचीन सभ्यता विकसित स्वरूप में थी। अगर इसी के समानांतर हम बात करें Indus वैली सिविलाइजेशन, वो भी हमें मिलेगी। तो यहाँ मेसोपोटामिया में जहाँ आप देख रहे हैं ब्लैक सी से लेकर यहाँ कैस्पियन सी और फारस की खाड़ी के बीच का जो दजला फरात, ईरान, इराक का जो क्षेत्र है, बेबीलोन का जो क्षेत्र है, सुमेर का जो क्षेत्र है, जिसे यहाँ पर मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन कहा गया है। इसी के समानांतर अगर हम देखें तो उस दौरान जो कार्य थे, विशेष रूप से इरिगेशन का जो कार्य था, जो सिंचाई नहरी प्रणाली थी, वो आप मानचित्र के माध्यम, यहाँ चित्र के माध्यम से छाया चित्र में देख सकते हैं कि किस तरह मिस्र, मिस्र, इजिप्ट और वहाँ विशेष रूप से Sumerian लोगों के द्वारा वो वाटर मैनेजमेंट का जो कार्य था, एक स्पेशलाइज्ड स्किल था। इसी के समानांतर अगर हम Indus वैली सिविलाइजेशन की बात करें, जैसा कि हम जानते हैं Indus civilization was a developed civilization. पर राखीगढ़ी, हड़प्पा, लोथल, धोलावीरा, तमाम ऐसे क्षेत्र, कालीबंगा, पीलीबंगा हमें मिले हैं जहां एक विकसित सभ्यता के अवशेष थे। Indus वैली सिविलाइजेशन के चाहे मकानों की बात हो, सड़कों की बात हो, पानी निकासी की बात हो, खेती की बात हो, आखेट की बात हो, तमाम तरह का जो तौर तरीका था वे एक विशिष्ट प्रकार का कौशल था। यानी पिछले 5000 सालों से पूर्व भी जाकर हम ये ट्रेस आउट कर सकते हैं कि किस तरह से लोक प्रशासन और प्रशासन एक क्रिया के रूप में कार्य कर रहा था।
लोक और निजी का केवल अंतराल यही है कि Public इंटरेस्ट के लिए जो कार्य किया जाता है, सार्वजनिक हित के लिए जो कार्य किया जाता है, जो सबके लिए कार्य किया जाता है, वह लोक के नाम से जाना जाता है, Public के नाम से। और जो इंडिविजुअल अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए काम किया जाता है, सेल्फ ऑब्जेक्टिव के लिए किया जाता है, हो सकता है उसमें भी पार्शियली Public इंटरेस्ट हो, लेकिन कॉस्ट के बेसिस पर नहीं, वो अपनी कॉस्ट के बेसिस पर नहीं होता। तो वहाँ केवल वेलफेयर नहीं है, वहाँ पर व्यवसाय होता है। तो जहाँ व्यवसायीकरण है, जहाँ निजीकरण की भावना है, जहाँ उद्यमिता की भावना है, जहाँ how to earn की स्पिरिट होती है, वह प्राइवेट Administration होता है। जबकि ऐसा जहाँ नहीं होता है उसको Public Administration हम कहते हैं, जिसके बारे में हम आगे जो व्याख्यान होंगे उसमें विस्तार से बातचीत करेंगे। फिलहाल हम यहाँ बात कर रहे हैं public administration developed as a form of action और as a form of intellectual discipline. तो अनुशासन के रूप में और क्रिया के रूप में लोक प्रशासन कैसे विकसित हुआ। अब Sumerian सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, Indus वैली सभ्यता से लेकर हम सीधे आधुनिक राष्ट्र राज्यों पर आते हैं। आधुनिक राष्ट्र राज्य जिनका ऐतिहासिक विकास क्रम में विकास हुआ है, जिसको हम कह सकते हैं कि प्राच्य राज्य जिनको ओरिएंट स्टेट कहा गया, जिनके डिक्लाइन के बाद हमें विश्व पटल पर, राजनीतिक पटल पर यूनानी राज्य दिखाई देते हैं, जिसके बाद यूनानी राज्यों के पतन के बाद हमें रोमन राज्य दिखाई देते हैं। रोमन एम्पायर के डिक्लाइन के बाद हमें फ्यूडल स्टेट सामंती राज्य दिखाई देते हैं और सामंती राज्यों के अंत के साथ साथ जो नवीन राज्य उभर कर आए हैं, जो सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के बाद अस्तित्व में आए हैं, वो नेशन स्टेट हैं, जिनको एडमिनिस्ट्रेटिव थिंकर्स की डेफिनेशन में, विचारों में, शब्दों में एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडर्न स्टेट कहा गया है, प्रशासनिक आधुनिक राष्ट्र राज्य। तो इन राज्यों को प्रशासी राज्य क्यों कहा गया है? इसलिए क्योंकि ये व्यक्ति के बर्थ प्लेस से लेकर ग्रेव यार्ड तक, जन्म स्थान या जन्म स्थली से लेकर शवदाह या शमशान घाट तक स्टेट ह्यूमन Action को कंट्रोल करता है। हम discipline की बात नहीं कर रहे, केवल as a form of action की बात कर रहे हैं। तो मैरिज रजिस्ट्रेशन के रूप में आप देख सकते हैं। उसके बाद माता के गर्भ में जो बच्चा है, गर्भवती माताओं का पंजीकरण उसके रूप में आप देख सकते हैं। बच्चे का जन्म होने पर जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में आप देख सकते हैं। फिर से मैरिज सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट। इसका मतलब है कि वह आपको विवाह, विवाह से बच्चा, बालिक, बालिका के जन्म और उसके विवाह और मृत्यु और मृत्यु के बाद भी जो आपकी प्रॉपर्टी उसके ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, उसके ट्रांसफ़र के लिए, हस्तांतरण के लिए आपको स्टेट की Action की आवश्यकता पड़ती है। यानी कि हम ये कहें कि राज्य की अनुमति के बिना, वर्तमान राष्ट्र राज्यों की अनुमति के बिना, जिसको आप पासपोर्ट कहते हैं, जिसको आप वीज़ा कहते हैं, जिसके तहत आप एक देश की सीमा से दूसरे देश की सीमा में जा सकते हैं, अन्यथा नहीं जा सकते। अगर ऐसा आप करते हैं इस व्यवस्था को छोड़कर, तो आपको एज ए एनिमल ट्रीट किया जाता है। इसका मतलब है कि without the consent of state एक व्यक्ति कोई भी क्रिया करता है तो वह इलीगल मानी जाएगी, इनवैलिड मानी जाएगी और इसके लिए उसे पनिशमेंट का सामना करना पड़ेगा। अतः हम कह सकते हैं कि as a form of action लोक प्रशासन मानवीय सभ्यता के साथ शुरू हुआ था और मानवीय सभ्यता जब तक रहेगी तब तक as a form of action में वो चलता रहेगा। ये Action एक तरीका है, कौशल है, दक्षता है कि बच्चा जन्म लेता है तो उस बच्चे को कपड़ों में लपेटा जाता है, कपड़े पहनाए नहीं जाते। लेकिन ऐसे ही कपड़े को जब बच्चा धीरे-धीरे आगे बड़ा होता है तो उस कपड़े को दर्जी के द्वारा धीरे छोटे-छोटे टुकड़ों में, कतरनों में काट कर विभाजित करके कपड़ा बनाया जाता है। जैसे मैंने टी शर्ट पहन रखी है, जैसे कार्ल मार्क्स की डेफिनेशन और एलिशन थ्योरी में कि कमीज जो है उस शर्ट का कॉलर कौन बनाता है, बटन कौन लगाता है, बाजू कौन बनाता है, जोड़ता कौन है। तो अलग-अलग स्ट्रक्चर में तो एक कपड़े को या एक कॉटन को, कपास को, जो खेती है रॉ मटेरियल, उसके माध्यम से किस तरह से बुनकर धागों के माध्यम से उसको कपड़ा बनाते हैं, लट्ठा बनाते हैं, उस कपड़े को काट कर किस तरह दर्जी माप के मेजरमेंट के माध्यम से जोड़ता है और उसके बाद उसको हम कमीज कहते हैं। तो ये कमीज बनाना, टी शर्ट बनाना, पैंट बनाना, ये तमाम तरह के जो कपड़ों की मैं बात कर रहा हूँ वो एक कौशल है। हमारी जो कटिंग है बार्बर के द्वारा, जिसको हम oldest surgeon in the world civilization कह सकते हैं कि दुनिया की सभ्यताओं में सबसे पुराना वो चिकित्सक है जो हमें सौंदर्य प्रसाधन के माध्यम से सजा धजा कर सुंदर बनाता है, बालों की कटिंग करता है, सेविंग बनाता है। ये सब क्या है? ये कौशल है, ये कोऑपरेटिव ह्यूमन Action है, ये व्यक्तियों के सहयोग के माध्यम से निष्पादित किया जाने वाली एक क्रिया है। इसका मतलब है कि आदि मानव से लेकर वर्तमान विकसित स्वरूप वाले मानव तक और जब तक ये मानव अस्तित्व में रहेगा, लोक प्रशासन as a form of action के रूप में हमेशा बरकरार रहेगी। दूसरी हम बात करते हैं कि लोक प्रशासन एक अनुशासन के रूप में public administration as a फॉर्म ऑफ discipline. अनुशासन यानी कि अध्ययन और अध्यापन का विषय। इस स्वरूप में लोक प्रशासन का विकास कब हुआ? तो ब्रीफ में मैं कहूँ, लोक प्रशासन विषय का जन्म 19वीं शताब्दी में हुआ है। लोक प्रशासन विषय का जन्म अमेरिका में हुआ है और लोक प्रशासन अनुशासन का जनक या पिता थॉमस Woodro wilson को कहा जाता है, जिन्होंने 1887 में, जून 1887 में एक आर्टिकल लिखा 26 पेजेस का। That article have been published in the Political Science Quarterly Journal volume 2 June 1887 from page number 197 to 222। तो 26 पृष्ठों का जो आलेख राजनीति विज्ञान के professor Thomas Woodrow Wilson, America के राष्ट्रपति, लीग ऑफ नेशन के संस्थापक, शांति के नोबेल प्राइज से नवाजे गए, इस आचार्य शिक्षक के द्वारा इस लोक प्रशासन विषय को एक अलग विषय के रूप में, लोक प्रशासन को राजनीति विज्ञान से एक अलग विषय के रूप में स्थापित किया, जिसे लोक प्रशासन का जनक या पितामह कहा जाता है। तो साथियों, कि किस तरह से discipline के रूप में हुआ, तो क्या पहले ये अध्ययन अध्यापन का भाग नहीं था? ये सवाल हमारे मन में आता है। नहीं, ऐसा नहीं है। यह अठारह से पहले भी अध्ययन और अध्यापन का भाग था, लेकिन एक इंडिपेंडेंट discipline के रूप में इसको पढ़ाया नहीं जाता था। यह समाज विज्ञान की भी एक शाखा के रूप में राजनीति विज्ञान में ही अध्ययन और अध्यापन कराया जाता था। राजनीति विज्ञान जो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व अरिस्टोटल के द्वारा सोशल साइंस एक अलग इंडिपेंडेंट ब्रांच के रूप में, discipline के रूप में शुरू किया गया, जब उन्होंने दी Politics नाम की कृति लिखी और अरिस्टोटल की ग्रीक भाषा में लिखी गई इस Politics से ही राजनीति विज्ञान के रूप में एक स्वतंत्र विषय का उदय हुआ। इसी राजनीति विज्ञान से लगभग 2200 सालों के बाद, यानी कि 2200 सालों तक वह Political Science में ही पढ़ाया जाता था, क्या? लोक प्रशासन। लेकिन अठारह में यह उससे अलग होकर एक विषय बना और ये अलग करने का श्रेय जो है वो Woodro wilson को जाता है। Political Science का थ्योरेटिकल पार्ट, यानी कि हम बात करें स्टेट की थ्योरी की, तो वह Political Science है। और अगर उसी थ्योरी को हम एग्जीक्यूट करते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म में लागू करते हैं, तो वह क्या है? लोक प्रशासन है। जैसा कहा गया कि संविधान बनाना सरल है, लेकिन संविधान को लागू करना कठिन है। Woodro wilson कहते हैं कि संविधान बनाना ही राजनीति विज्ञान है और संविधान को लागू करना, इसका अध्ययन करना ही लोक प्रशासन है। तो राजनीति विज्ञान और लोक प्रशासन को अलग किया गया और राजनीति विज्ञान से ही अलग होकर लोक प्रशासन एक अनुशासन बना है। लेकिन उससे कुछ पीछे की कहानी, सेवनटीन सेंचुरी तक ये अलग से नहीं जाना जाता था। इस रूप में कि लोक प्रशासन क्या है और निजी प्रशासन क्या है। जो राजतंत्र प्रणालियाँ थी, उन राजतंत्र प्रणालियों में राजा ही राज्य का सर्वे सर्वा हेड हुआ करता था। वह न केवल लॉ मेकिंग के रूप में, अपितु लॉ एप्लीकेशन, रूल एप्लीकेशन और रूल एजुकेशन यानी कि जुडिकेशन भी आप कह सकते हो इसको। तो जो कानून बनाना, कानून को लागू करना और कानून के अनुसार न्याय करने का कार्य था, वह केवल राजा के पास ही हुआ करता था। राजा ही न्यायाधीश होता था, राजा ही कानून निर्माता होता था, राजा ही कानून को लागू करने वाला है। इसको फ्रांसीसी जो राजा है लुई चौदहवां, जो ये कहता था कि I am the state and my words are laws, मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून हैं। साफ-साफ हम इसको समझ सकते हैं। इसी के साथ सॉवरेंटी का जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा, वहाँ भी हम हॉब्स के उस स्वरूप में भी समझ सकते हैं कि संप्रभु का आदेश ही कानून होता है। तो सॉवरेन और सॉवरेंटी का जो कॉन्सेप्ट है वो इसी से जुड़ा हुआ है। परंतु सेवनटीन सेंचुरी में पहली बार यूरोपियन राजतंत्रों में यह आवाज़ उठी और ये बात निकल कर आई कि लोक प्रशासन क्या हो, तो ये नई विचारधारा उदित हुई, जिसका मतलब था कि राजा के निजी कार्यों को और सार्वजनिक कार्यों को पृथक पृथक किया जाए। राजा जो सबके लिए कार्य करता है वो लोक प्रशासन के कार्य हैं, और राजा जो अपने लिए करता है, अपने लोगों के लिए करता है, निजी लोगों के लिए करता है, वो राजा के निजी कार्य हैं। तो ये लोक प्रशासन की अवधारणा सत्रहवीं शताब्दी में पहली बार उदित हुई, इस टर्मिनोलॉजी का यूज किया गया। लेकिन लोक प्रशासन क्या है, लोक प्रशासन में किसको पढ़ेंगे, ऐसी कोई अवधारणा, ऐसा कोई कंसेप्ट आगे विकसित नहीं हुआ था तब तक। जैसे ही हम आगे की ओर बढ़ते हैं तो एटीन सेंचुरी में हमें पहली बार जब यूनाइटेड स्टेट अमेरिका 1776 में आज़ाद हुआ ब्रिटेन की गुलामी से, 4 जुलाई 1776, और सत्रह से लेकर सत्रह यानी कि from 1787 to 1789 in the Philadelphia conference, जहाँ पर यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्मेशन किया जा रहा था, उसका निर्माण किया जा रहा था। उसी दौरान एज ए फाइनेंस मिनिस्टर, जिसका ट्रेजरी ऑफ सेक्रेटरी का नोमेनक्लेचर हुआ करता था, वह था अलेक्जेंडर हैमिल्टन। अलेक्जेंडर हैमिल्टन ने 85 आर्टिकल्स की एक सीरीज प्रकाशित की और इस 85 आर्टिकल्स की सीरीज को, जिसको ऐसे सीरीज निबंध श्रृंखला भी कहते हैं, इसी निबंध श्रृंखला का एंड टाइटल था दी फेडरलिस्ट पेपर 1788।
तो यहाँ पर अलेक्जेंडर हैमिल्टन के द्वारा बड़े स्तर पर लोक प्रशासन की गतिविधियों की बात की गई, लेकिन तब तक भी लोक प्रशासन एक विषय के रूप में स्थापित नहीं हुआ और न ही इसे डिफाइन किया गया। What is the meaning, nature and scope and significance of public administration as a discipline. Now then in nineteen century, यानी प्रशासन जिसको आप कहते हो वह मोनार्की से डेमोक्रेसी तक रहा है, लेकिन एज ए Discipline उसको पढ़ाना, जैसे हम बात करें कि पहली बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो शुरुआत थी वो चाइनीज Administration में बिफोर 300 बीसी अगो, यानी कि आज से लगभग 2300 साल पहले China was the first country which have introduced the written examination for the selection और रिक्रूटमेंट ऑफ सिविल सर्वेंट। ऐसे ही प्रसिया फर्स्ट कंट्री था जिसने सिविल सर्वेंट्स के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम को पहली बार इंट्रोड्यूस किया। You should remember, China पहला कंट्री था रिटन एग्जामिनेशन के लिए फॉर ब्यूरोक्रेसी के लिए, अपॉइंटमेंट और रिक्रूटमेंट ऑफ ब्यूरोक्रेसी और ट्रेनिंग के लिए प्रसिया पहला कंट्री था। इसके बाद नाइनटीन सेंचुरी में हम आते हैं। नाइनटीन सेंचुरी की बिगिनिंग में एक चार्ल्स बॉपिस्टे बॉनिन नाम का फ्रेंच स्कॉलर था। फ्रांसीसी शोधार्थी चार्ल्स बोपिस्टे बोनिन के द्वारा एक फ्रेंच आर्टिकल लिखा गया जिसका नाम था द प्रिंसिपल्स और de administration public the principles de administration public French में, इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन है the principles of administration, public administration, लोक प्रशासन के सिद्धांत। तो द प्रिंसिपल्स डी Public 1808, 10 and 12, 8, 9 and 12, ये तीन वॉल्यूम उसके द्वारा प्रकाशित किए गए और इसे बोनिनिज्म आइडियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। जैसे गांधी, गांधी के पीछे गांधीवाद, अंबेडकर, अंबेडकरवाद, मार्क्स, मार्क्सवाद, ऐसे तमाम तरह की जो विचारधाराएँ हैं, ऐसे ही एक सिस्टमेटिक वे के रूप में और वाइडर एस्पेक्ट में हम किसी आइडिया को डिजाइन करते हैं, then we can call ideology, विचारधारा। Then Germany और ऑस्ट्रिया में इसी समय एक विचारधारा ने जन्म लिया और जिस विचारधारा के जनक दाता थे जॉर्ज जिनके और डेविड ए लिंडेनफेल्ड, जिसके बारे में हम बातचीत करेंगे। तो जॉर्ज जिनके, डेविड ए लिंडेनफेल्ड ने कहा कि फाइनेंशियल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल एक्टिविटीज को शुड बी और shall be differentiation from each other.
आर्थिक, वित्तीय और राजनीतिक गतिविधियों को सेपरेट सेपरेट किया जाना चाहिए। इसी कंसेप्ट को जर्मनी और ऑस्ट्रिया में कैमरलिज्म के नाम से जाना गया। Then Jackson democracy, Jacksonism, then Pendletonism and then Woodrow Wilson, जिस पर हम आगे बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले बोनिनिज्म, चार्ल्स बोपिस्टा बोनिन की हमने बात की। दूसरी कैमरलिज्म, जॉर्ज जिनके और डेविड ए लिंडेनफेल्ड के द्वारा कैमरलिज्म की अवधारणा को डिजाइन किया गया। What do you understand by cameralism? इसका मतलब है a idea which wants to differentiation between the financial, economic and political affairs और matter of the state, then we can call the cameralism. कैमरलवाद के नाम से इसको जाना गया। जैक्सोनिज्म साथियों 1829 से 1887 यानी अठारह से लेकर अगले आठ सालों तक Andrew Jackson was the president of United State of America और उसके द्वारा अमेरिकन लोकतंत्र में एक नया आइडिया इंट्रोड्यूस किया गया, that was demerits of democracy. वह लोकतंत्र का एक अवगुण था, परंतु इंट्रोड्यूस किया गया और उसे ही हम जैक्सन डेमोक्रेसी कहते हैं। What was the demerits और what was the merits of democracy according to Andrew Jackson और what is Jacksonism? Andrew Jackson के द्वारा ब्यूरोक्रेट्स के रिक्रूटमेंट के लिए एक नई प्रोसीजर स्टार्ट की गई। As per the choice of president of USA, he will be appointed और he can appoint the bureaucrats as per his choice और पर्सनल चॉइस। वह अपनी इच्छा से उसके द्वारा ऐसा किया जाएगा, वह ब्यूरोक्रेट्स को रिक्रूटमेंट करता है, जिसको आगे चलकर डेस्पोटिज्म कहा जाता है, पैट्रोनेज ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है, स्पॉइल सिस्टम कहा जाता है, लूट प्रणाली। अपने लोगों को ब्यूरोक्रेट्स बनाना, जिसको आज India के संदर्भ में कि अपने अपने लोगों को विशिष्ट समुदाय और एलिट क्लास के लोगों को चीफ सेक्रेटरी बनाना, जॉइंट सेक्रेटरी बनाना, जो मैंने पीछा पीछे और पिछले वाला जो पेपर इंट्रोड्यूस किया था और पेपर पब्लिश हुआ था उसमें मैंने बताया था how many bureaucrats और how many officers as appointed appointed as chief secretary और joint secretary who are belong to scheduled tribe, scheduled caste, other backward classes and other minority groups.
उनका रिप्रेजेंटेशन, ये this is the symbol of spoil system in India today और टिल टुडे। तो ऐसे ही एंड्रयू जैक्सन के द्वारा अपॉइंटमेंट में ही ऐसा किया गया। तो अपॉइंटमेंट एज ए कलेक्टर आप अपॉइंट हो, लेकिन उसके बाद जो आपके ऊपर जॉइंट सेक्रेटरी लाइक मोदी के द्वारा लेटरल एंट्री को शुरू किया गया। What is the meaning of lateral entry? This is the spoil system which was introduced by the Andrew Jackson in 1829 to 37 in United States America. America में एंड्रयू जैक्सन ने जो अठारह सौ उनतीस से सैंतीस तक किया, एग्जैक्ट वैसा ही आज भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा भारतीय ब्यूरोक्रेसी में, इंडियन ब्यूरोक्रेसी में किया जा रहा है। It means we can call the Modi democracy. Jackson democracy की तरह मोदी डेमोक्रेसी, जहां जॉइंट सेक्रेटरी के लेवल पर बैकडोर से एंट्री की जा रही है, 200 से 300 और कंटिन्यूस का नंबरिंग बढ़ने वाला, ऐसा ही जैक्सन के समय हुआ था। अब कब जाकर इसका प्रतिरोध होगा, रिफॉर्म होगा, वो यूएस में भी लगभग 50 साल बाद ऐसा मूवमेंट चला जिसे सिविल सर्विस रिफॉर्म मूवमेंट के नाम से जाना जाता है। एंड्रयू जैक्सन ने बड़े स्तर पर ब्यूरोक्रेट्स को अपॉइंट किया, आगे के प्रेसिडेंट्स ने भी इसको कैरी ऑन रखा। ऐसा होने से अमेरिका की ब्यूरोक्रेसी में एक डीमेरिट जुड़ गया जिसको patronage bureaucracy, spoil bureaucracy, spoil system, लूट प्रणाली कहते हैं। भारत में लूटने का तरीका अलग है, ऐसे तरीके को हम यहाँ समझ नहीं पा रहे, लेकिन एंड्रयू जैक्सन और प्रधानमंत्री दोनों के कंपैरिजन करेंगे तो we can understand what is the similarities between Jackson democracy and Modi democracy. Both are similar. यहां पर पेंडल्टनिज्म की अवधारणा उदित होकर आई। लगभग 50 सालों के बाद 1880 में अमेरिका की कांग्रेस, जैसे भारत में संसद है वैसे अमेरिका में संसद को कांग्रेस कहते हैं। वहाँ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी नहीं है, प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी है, तो प्रेसिडेंट शक्तिशाली होता है, भारत में पार्लियामेंट्री प्रधानमंत्री शक्तिशाली होता है। इसलिए मैंने द्रौपदी मुर्मू डेमोक्रेसी नहीं कहा, माननीय मोदी डेमोक्रेसी कहा है। इसका मतलब है कि ये पावर के माध्यम से, पावर के साथ जुड़ा हुआ है। तो सीनेटर वहां पर कांग्रेस के दो सदन होते हैं, जैसे हमारे लोकसभा राज्यसभा है, ऐसे अमेरिका में जनप्रतिनिधि सदन या प्रतिनिधि सदन और सीनेट सभा या सीनेट होता है। Senate second house of the USA Congress, तो सीनेटर उसके मेंबर सीनेटर कहलाते हैं। सीनेटर थे जॉर्ज हैंट पेंडल्टन।
इन्होंने 1880 में मूवमेंट शुरू किया कि हमें मेरिट बेस्ड सिस्टम पर ब्यूरोक्रेट्स को रिक्रूटमेंट करना होगा। इसलिए अमेरिकन ब्यूरोक्रेसी में सिविल सर्विसेज रिफॉर्म मूवमेंट चला और 1883 में पेंडलटन के द्वारा ये एक्ट सीनेट में रखा गया, जिसे सीनेटर और सीनेट के द्वारा पारित कर दिया गया। और ये निर्णय हुआ कि अमेरिकन ब्यूरोक्रेसी में अब जो ब्यूरोक्रेट्स अपॉइंट होंगे और जो रिक्रूट होंगे उन सभी की भर्ती मेरिट बेस्ड सिस्टम पर होगी, यानी कि एक रिटन एग्जाम होगा और उसको क्वालिफाई करने वाले लोग ही अमेरिकन ब्यूरोक्रेसी के पार्ट बन सकते हैं, जिनको बाद में ट्रेनिंग दी जाएगी। It was the Pendleton Act और spoiled system and Jackson democracy. Then उसके मात्र चार साल बाद जब अमेरिकी सिविल सुधार अधिनियम पारित हो गया, जिसे पेंडल्टन एक्ट बिल लाने वाले के नाम पर जाना जाता है, तो यहाँ पर Thomas Woodrow Wilson was the professor of political science in the University of California. तो यहाँ पर जो अमेरिका में थॉमस Woodro wilson थे, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति भी बने, वो संयुक्त लीग ऑफ नेशन राष्ट्र संघ 1920 में जो बना था उसके बाद में फाउंडर भी बने, संस्थापक भी बने, और इसीलिए उन्हें फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद ये जब इनकी स्थापना की लीग ऑफ नेशन की, तो उन्हें शांति के नोबेल प्राइज से भी नवाजा गया। तो राजनीति विज्ञान के आचार्य प्रोफेसर थॉमस Woodro wilson के द्वारा एक आर्टिकल लिखा गया, जिस आर्टिकल का एंटाइटल था द स्टडी ऑफ Administration, प्रशासन का अध्ययन, द स्टडी ऑफ Administration, जो पब्लिश हुआ Political Science अमेरिकन जो थी अमेरिका में Political Science क्वार्टरली जर्नल में वॉल्यूम टू त्रैमासिक पत्रिका थी, दूसरे वॉल्यूम में जून अठारह सौ सत्तासी। It means June 1887 is the date of birth, birth date of birth of public administration as a discipline, and Thomas Woodrow Wilson become the father of public administration. Dwight Waldo और डी वाल्डो के शब्दों में as a discipline Woodrow Wilson was the founder father of public administration. In the words of D Waldo, Thomas Woodrow Wilson लोक प्रशासन का एक शास्त्र के रूप में जन्मदाता था। तो साथियों, ये था लोक प्रशासन एक क्रिया के रूप में और लोक प्रशासन एक अनुशासन के रूप में किस तरह से इमर्ज होकर आया है। आगे के व्याख्यान में हम जानेंगे कि अठारह से अब तक लोक प्रशासन के नोमेनक्लेचर में और discipline की सब्जेक्ट कंटेंट, सब्जेक्ट मैटर में, मीनिंग में, नेचर में, स्कोप में और सिग्निफिकेंस में क्या-क्या बदलाव आया है और क्या-क्या विकास हुआ, जिसको डेवलपमेंट Administration भी आप कह सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको लोक प्रशासन एक क्रिया के रूप में और एक अनुशासन के रूप में अच्छी तरह समझ में आया होगा। आप सभी का धन्यवाद और एक बार फिर से आपका नमस्कार।